BOTANY लेक्चर के सभी वीडियोज़ को पाने के लिए सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर लें। हेलो गाइज, वेलकम बैक। स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल BOTANYLECTURES में। गाइज, आज की इस वीडियो में बात करेंगे BSc first semester, third semester और फ़िफ्थ सेमेस्टर वालों का प्रैक्टिकल का क्वेश्चन किस तरीके से पूछा जाएगा BOTANY का। ठीक है, जो क्वेश्चन यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा वही क्वेश्चन आप लोग नोट कर लीजिए और ठीक उसी तरीके से क्वेश्चन आपके एग्जाम में, प्रैक्टिकल एग्जाम में दिया जाएगा। ठीक है, एक बात और आपको बता देना चाहता हूँ कि ये जो यहाँ पर मैं पैटर्न बता रहा हूँ क्वेश्चन का, वो सिद्धार्थ विश्वविद्यालय का है। ठीक है, सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी के लिए है। इसके पहले जस्ट हमने avadh University वालों का BSc first semester, third semester और फ़िफ्थ सेमेस्टर वालों का प्रैक्टिकल क्वेश्चन किस तरीके से आएगा पूछेगा, सब दोनों यूनिवर्सिटी का अलग-अलग है। तो हमने उस वीडियो को अपलोड कर दिया है, जल्दी ही अपलोड किया है। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो उस वीडियो को जरूर देखिएगा, उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में भी दे दे रहे हैं और साथ ही साथ बेल आइकन में भी आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पर बीएससी फर्स्ट सेमेस्टर का बात करेंगे, फिर थर्ड का और फिर फिफ्थ का। तो आपको बता दे रहे हैं, पूरा कॉन्सेप्ट आपको एक बार हम समझा दे रहे हैं। प्रैक्टिकल के जो क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जाएंगे वो 25 नंबर का इंटरनल दिया जाता है, इंटरनल असेसमेंट होता है, और जो थ्योरेटिकल प्रैक्टिकल आपका होगा वो 25 नंबर का ही होगा। ठीक है, यानी कि आपका सही तरीके से कहा जाए तो प्रैक्टिकल आपका कितने नंबर का है, 25 नंबर का। ठीक है, सिद्धार्थ विश्वविद्यालय वालों के लिए है। अगर आप चैनल में पहली बार जुड़ रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। पहली बार जुड़ रहे हैं तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ सभी दोस्तों मित्रों के पास शेयर जरूर कर दीजिएगा वीडियो को। ठीक है, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको इस क्वेश्चन की आवश्यकता है और इस, इस सिस्टम, इस पैटर्न की आवश्यकता है जानने की, तो आप लोग शेयर कर देंगे तो उनके लिए भी आसानी होगी। चलिए बात करते हैं यहाँ पर क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन क्या पुटअप किया जाएगा फर्स्ट सेमेस्टर से। पहला जो क्वेश्चन होगा पहले ही यूनिट से होगा, कमेंट ऑन लेबोरेटरी इंस्ट्रूमेंट। कोई एक इंस्ट्रूमेंट पर आपको कमेंट करना है, उसका प्रिंसिपल एप्लीकेशन वगैरह लिखना होगा। ठीक है, इंस्ट्रूमेंट जो भी आपके लैब में होगा, जिसके बारे में आपने पढ़ा होगा, उसी पर आपको करना है। क्या दिया जाता है ये डिपेंड करता है आपके टीचर के ऊपर। जैसे माइक्रोस्कोप भी दिया जा सकता है, सेंट्रीफ्यूज दिया जा सकता है, ऑटोक्लेव दिया जा सकता है, ओवन दिया जा सकता है, ये सब हो जाते हैं। ठीक है, तो कोई भी एक इंस्ट्रूमेंट दिया जाएगा आपको, उसके उस पर क्या करना है, कमेंट करना है, लिखना है, उस पर उसके प्रिंसिपल एप्लीकेशन लिखने होंगे, साथ ही डायग्राम भी बना देना होगा। तो ये आपका 5 नंबर का, यहाँ पर 5 नंबर कर लीजिएगा, 5 नंबर हो जाएगा, 5 नंबर का ये हो जाएगा। ठीक है, फिर दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर जो दिया है उसको ध्यान दीजिएगा। To prepare a temporary slide by given plant material, दिए गए प्लांट मटेरियल का आपको स्लाइड प्रिपेयर करना है। पाँच नंबर का ये भी रहेगा, ठीक है। दिए गया जो स्लाइड प्रिपेयर करना है, मटेरियल क्या होगा, ए हो सकता है, बी हो सकता है। ए में क्या हो सकता है, फंजाई दिया जा सकता है, बी में क्या होगा, Algae दिया जा सकता है। तो क्या करना है, उसकी स्लाइड आपको सिर्फ प्रिपेयर करना है। दोनों में से कोई एक ही दिया जाएगा, चाहे फंजाई दिया जाए या Algae आपको दिया जाए, उसका आपको स्लाइड बना करके दिखा देना है और थोड़ा सा कमेंट वगैरह आपको लिख देना है। आपका पाँच नंबर का होगा, टोटल हो गया दस नंबर, ठीक है। सिद्धार्थ विश्वविद्यालय में पच्चीस नंबर का ही प्रैक्टिकल होता है, इसलिए उसी बेसिस पर यहाँ पर पैटर्न मैं बता रहा हूँ। उसके बाद गाइज यहाँ पर हो जाएगा स्पॉटिंग। स्पॉटिंग हो जाएगा अगला क्वेश्चन आपका स्पॉटिंग होगा और स्पॉटिंग में एक से पाँच स्पॉट दिए जाएंगे जो कि पाँच नंबर का हो गया, दस नंबर बिल्कुल नहीं होगा, पाँच नंबर का होगा, ठीक है। और इस तरीके से हो जाएगा ये पंद्रह नंबर। पंद्रह नंबर के बाद फिर पाँच नंबर का आपका क्लास रिकॉर्ड, फाइल चार्ट और मॉडल वगैरह हो जाएगा, ये भी पाँच नंबर यहाँ पर लिख लीजिएगा, बीस नंबर कंप्लीट हो जाएगा। और लास्ट में पाँच नंबर का आपका वाइवा होगा। तो इस तरीके से टोटल कितने हो जाएंगे, पच्चीस नंबर। क्लियर है, पच्चीस नंबर का आपका प्रैक्टिकल होगा। ओके, पहली बार चैनल में जुड़ रहे हैं तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलिएगा। बीएससी एमएससी सेमेस्टर का टेलीग्राम ग्रुप हमने बना दिया है। अगर आपको किसी भी प्रकार का नोटिफिकेशन या वीडियो चाहिए होगा तो उस ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। और तमाम प्रकार की जो पीडीएफ वगैरह है, प्रैक्टिकल वगैरह की जो पीडीएफ्स होती हैं वो सब उसी ग्रुप में भेज दिया जाता है। क्वेश्चन पेपर वगैरह सब उसी में भेज दिया जाता है। आप लोग उसको ज्वाइन कर लीजिए, हमेशा आपको नोटिफिकेशन वहाँ पर दिया जाएगा। चाहे आप किसी भी यूनिवर्सिटी से हो, इस ग्रुप को ज्वाइन कर लेंगे तो आप ही का फ़ायदा होगा, ठीक है। जो भी वीडियो आ जाएगा आपको क्लियर वहाँ पर पता चल जाएगा। गाइस जब बात करते हैं बीएससी थर्ड सेमेस्टर वालों के लिए, BOTANY का प्रैक्टिकल कैसे होगा, सेम वही पैटर्न जैसे फर्स्ट सेमेस्टर में पच्चीस नंबर का प्रैक्टिकल होगा, पच्चीस नंबर इंटरनल असेसमेंट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर पहला क्वेश्चन जो दिया गया है, क्योंकि इसमें टैक्सोनॉमी दी गई थी, तो टैक्सोनॉमी का जो पहला क्वेश्चन यहाँ पर आप देखिएगा, डिस्क्राइब मटेरियल ए। एक मटेरियल आपको दिया जाएगा जो कि ए होगा। ए में क्या होगा, फ्लावरिंग प्लांट्स। कोई भी एक फ्लावरिंग प्लांट्स आपको दे दिया जाएगा जिसमें आपको क्या करना है, in semi technical language, semi technical language में आपको उसको लिखना है, यानी कि according to Bentham Hooker system of classification, Bentham Hooker system of classification के बेस पर उसका क्लासीफाई करना है। जैसे आपने फैमिली का डिस्क्रिप्शन किया था पढ़ते समय, ठीक उसी तरीके से आपको इसका करना होगा। ओके, जिसमें फैमिली कौन कौन सी दी जा सकती है, इंपॉर्टेंट फैमिली, उसका प्लांट कौन सी फैमिली का हो सकता है, मालवेसी का गुड़हल दिया जा सकता है, ठीक है, फैबेसी का मटर वगैरह इस समय मार्केट में मिल रहा है तो हो सकता है वो दिया जा सकता है, सोलेनेसी हो गया हो जाएगा, सोलेनेसी में सोलेनम नाइग्रम वगैरह इस समय ये भी सब मिल रहे हैं। एकेंथेसी का दिया जा सकता है, लेबिएटी का दिया जा सकता है और रूबिएसी का, ये सब आपके सिलेबस में दी गई हैं। इनमें से कोई भी एक फैमिली का प्लांट आपको दे दिया जाएगा, आपको उसको आइडेंटिफाई करके कि कौन सा प्लांट है और उस पर सीधा सीधा सेमी टेक्निकल मेथड से आपको लिखना शुरू कर देना होगा। ठीक है, ये हो जाएगा पहला क्वेश्चन, पाँच नंबर का ये होगा। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, दूसरा प्रश्न जो होगा वो prepare a temporary mount of embryology, temporary mount of slide, temporary slide यहाँ पर स्लाइड कर लीजिएगा, एस एल आई डी, उसके बाद माउंट कीजिएगा। स्लाइड आपको प्रिपेयर करना होगा जिसका B S of flower, T S of flower, ovaries, structure of pollen grain, तीन में से कोई एक दिया जा सकता है। ठीक है, बी एस ऑफ फ्लावर दिया जा सकता है या टी एस ऑफ ओवरीज काटने को दिया जा सकता है या फिर पोलन ग्रेन का स्लाइड बनाना होगा। तो ये भी पाँच नंबर आपको मिल जाएगा। इस तरीके से ये दस नंबर हो जाएगा। उसके बाद है स्पॉटिंग, एक से पाँच स्पॉट दिए जाएंगे, पाँच नंबर का एक एक नंबर का स्पॉट रहेगा, तो ये हो जाएगा पाँच नंबर, पंद्रह नंबर हो जाएगा। फिर उसके बाद क्लास रिकॉर्ड मॉडल वगैरह हो जाएगा, तो जिसमें पाँच नंबर का ये हो जाएगा। बीएससी थर्ड सेमेस्टर वालों के लिए है। कुल मिला के कहा जाए तो आपको सिर्फ दो ही क्वेश्चन अटेम्प्ट करने रहते हैं और एक पहला एक क्वेश्चन हो जाएगा स्पॉटिंग का। लास्ट में हो जाएगा वाइवा वाइस, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा वाइवा जो होगा वो पाँच नंबर का हो जाएगा। आगे बात करेंगे बीएससी फिफ्थ सेमेस्टर वालों के लिए। यहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंसेस है, फिफ्थ सेमेस्टर वाले वालों का जो है दो पेपर होता है, तो थोड़ा सा कन्फ्यूजन होगा, वो कन्फ्यूजन आप थोड़ा दूर कर लीजिएगा। ठीक है, यहाँ पर आपको हम बता दे रहे हैं, ध्यान दीजिएगा। फिफ्थ सेमेस्टर वालों का थ्योरी का जो पेपर होता है उसमें भी पचास प्लस पचास रहता है, यानी कि दो पेपर होता है, पचास नंबर का पहला, पचास का दूसरा। उसी तरीके से प्रैक्टिकल में आपका पच्चीस नंबर पचास नंबर इंटरनल और पचास नंबर का ही आपका प्रैक्टिकल भी होगा। अब यहाँ प्रैक्टिकल में क्या है देख लीजिए, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। पहला क्वेश्चन यहाँ पर इस तरीके से रहेगा, to demonstrate the phenomena of transpiration, दस नंबर का रहेगा और आपको क्या करना है, ट्रांसपायरेशन का कोई एक प्रैक्टिकल लिखना होगा, मेंशन नहीं किया गया किसके माध्यम से करना है, आपको सीधा लिखना है। दूसरा है to demonstrate osmosis in living plant cell by potato os osmoscope. तो पोटैटो का यूज करके क्या करना है, प्लांट लिविंग सेल्स में ऑस्मोसिस की प्रोसेस करके दिखाना होगा, प्रैक्टिकल करके दिखाना है। ठीक है, और नहीं है तो आप इसको लिख दीजिएगा सीधे डायरेक्ट। उसके बाद चौथा क्वेश्चन जो रहेगा, चार क्वेश्चन दिए जाएंगे, to perform colour test of carbohydrate, कोई एक बायोकेमिस्ट्री का रहेगा प्रैक्टिकल यहाँ पे, जिसको आपको क्या करना है, उसका कलर टेस्ट वगैरह करके दिखाना होगा, निकाल के दिखाना होगा, प्रैक्टिकल करके दिखाना है। ये दस नंबर का हो जाएगा।
ठीक है। फिर उसके बाद स्पॉटिंग है, पाँच स्पॉट दिए जाएंगे, एक से पाँच, दो दो नंबर का रहेगा, दस नंबर ये हो जाएगा। टोटल कितने नंबर हो गए, चार क्वेश्चन हो गए, इस तरीके से चालीस नंबर। और उसके बाद पाँच नंबर का फाइल चार्ट रिकॉर्ड हो जाएगा, पाँच नंबर का वाइवा हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आपका बीएससी फिफ्थ सेमेस्टर का पचास नंबर का प्रैक्टिकल कंप्लीट हो जाएगा। दोस्तों आपको बता देना चाहता हूँ, doctor Ram Manohar Lohia Awadh university वालों का जो प्रैक्टिकल का क्वेश्चन होता है फर्स्ट, थर्ड और फिफ्थ का, वो ऑलरेडी हमने अपलोड कर दिया है चैनल पे। अगर आपने नहीं देखा है तो ये मैं बार बार कह रहा हूँ, आप ज़रूर देखिएगा। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, जिससे कि वो वीडियो वहाँ पर भी शेयर किया जाएगा और कर भी चुके हैं एक दो बार, तो वहाँ भी आपको वो मिल जाएगा। किसी भी तरीके से आप वंचित नहीं रह जाएंगे, ठीक है ना। तो बस इस वीडियो में इतना ही। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा, जुड़े रहिएगा। वीडियो को अच्छा लगा होगा तो लाइक करके सबके पास शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।